इसलाम अलकुम स्टुडेंट्स मैं नेम इस निसार एहमन इंस्ट्रेक्टर आफ इंट्रनेशन रिलेशन आज जो हमारा टॉपिक है डिस्केशन के लिए वह है फॉर्टीन पैंट्स आफ वूटरो विल्सन अज वी नो तेट वूटरो विल्सन वाज दी प्रेजडेंट आफ यूएसे डिरिंग और अफ्टर दी फर्स्ट वर्ड वार और इसको जो है एक अडिलिस्ट लीडर जो है वो माना जाता है विकोज अफ इस फॉर्टीन पैंट्स इन नैंटीन एटीन जैनिंवरी एक तकरीब में इसने स्पीच की और उस स्पीच में इसने वो तो 14 points हैं इसके for the future Europe और दुनिया के लिए तो इसने जो है वो disclose किये तो इसके 14 points में से जो है सबसे पहला जो point था कि जो countries के दर्मियान जो deals होंगे पैक्ट्स होंगे वो treaties होंगे वो अब जो है वो confidential नहीं होगी वो secret नहीं होगी और उनको जो है public के लिए जो है वो open किया जाएगा दूसरी इसकी point जो थी के countries के दर्मियान जो है वो free trade होगा तीसरी point के countries के जो ships है वो किसी भी समंदर में दुनिया के किसी भी समंदर में जो है वो free वो sell कर सकते हैं without any interruption तो जो चोथी पॉइंट है जिसकी वोडो विल्सन के 14 points की वो है कि जो armament है जहाँ वेपन से उनको de-weaponize किया जाएगा उनको reduce किया जाएगा और जितने भी हथियार हैं दुनिया में जितने सब सब countries जितनी भी यूरप की है तो उनके जो है हथियार जो है कम से कम जो है वो किये जाएगे और पांच भी जो 14 points अफ वोडो विल्सन में से points थी वो थी के जो colonies हैं उनको जो है future decide करने के लिए जो लोकल पब्लिक है या लोकल लोग हैं उनसे जो है उनकी राय मींस एक पब्लिक पॉल जो है वो लिया जाएगा या referendum लिया जाएगा कि उनको जो है कैसे वो independent जो है वो किया जाए छटा point जो है वो है कि जो दूसरी countries है जुन्होंने Russian territories पर जो है वो कबसा किया हुआ है या अक्यूपाई किया था दूरिंग फर्स्ट वर्डवार वो जो है Russian territories या एरियास को जो है रश्या को वापस दे जाए साथवा पॉइंट के जर्मन्स जो है वो बेल्जिम को जो है वो आजादी देंगे और उसको जो है छोड़ देंगे क्योंकि फर्स्ट वर्डवार जब स्टार्ट वी थी तो जर्मनी ने जो है सबसे पहले बेल्जिम ने टेक किया और उसके बाद फ्रांस के तरफ चला गया है तो इसलिए जर्मनी को जो है वो बेल्जिम को छोड़ना होगा और आठमां पॉइंट के जो दो territories या एरियास थ नाइन्थ पॉइंट इस जितने भी जो फर्स्ट वर्डवार में इटली की डिवीजन्स हुई या सेपरेट उससे जो है वो एरियास जो है वो सेपरेट किया गए डिवाइट किया गए तो अब जो है future में एक United Italy जो है वो बनाया जाएगा और जो है एक एक जितने भी इट इन्थ पॉइंट होगै जो है हुआ के जो आस्टरिया हंगरी है एक पर स्पिकिंग प्र जो है वह different है अब धो future में जो है आस्ट्रिया को जो है अलग मुल्क बनाया जाएगा और हंगरी को जो है वो अलग मुल्क बनाया जाएगा तो यह था इसका 10th point 14 points में से जो 11th point है वोडरो विल्सन का वो था के जितनी भी invading armies हैं जिन्होंने Balkan states को जो है वो किया था तो वो Balkan state को जो है वो आजादी दे के independence देंगी future में और उनको आजाद र्यास्तें बनाए जाएगे और बारवा पॉइंट 14 points वोडरो विल्सन में से के जो आटोमन इंपायर है या तुरकिश इंपायर था उसमें जितने भी एरियास हैं जो नान तुरकिश स्पिकिंग मतलब जो Middle Eastern अर्ब कंट्रीज के जो तुरक नहीं थे तो वो जो है आटोमन इंपायर को जो है वो तोड़ के उनको अलग जो है वो आजाद दी जाएगी simply आटोमन इंपायर को जो है वो तोड़ा जाएगा और थर्टिन पॉइंट जो है वुडोविलसन का के पॉलेंड को जो है वो एक आजाद पॉलेंड जो है वो बना जाएगा सेटप किया जाएगा और उसके ऐसे एरियास बना जाएगए ताके समंदरी हुदू जो है उस आज़ा दर्यासत पोलेंड में और जो लास्ट पोइंट है और जो एहम पोइंट है जिसकी वजह से जो है वोडरो विल्सन को एज इन ईडल लिस्ट जो है वो कंसेडर किया जाता है वो था कि अब फ्यूचर वोर्स और फ्यूचर ब्रादर होड और future cooperation future peace को अगर secure करना है promote करना है तो अब जितनी भी countries हैं योरप की उनको जो है वो एक international organization बनाएंगे और उसके तहट उस forum पे जो है वो सारे अपने issues जो है वो हल करेंगे तो इसने नाम दिया League of Nations तो यह last point था इन 14 points में वोडरो विलसन के तो दरसल यह जो 14 points है यह during war ही जो है इसने disclose किया थे अभी war खतम नहीं हुई थे क्योंकि इसने यह 14 points जो है January 1918 को दिया थे और first world war जो है वो खतम हुई थी 11th November 1918 को लेकिन इसने जो है पहले ही यह सारा कुछ है वो home work कर लिया था और यह जो है इन 14 points के जरीए जो है एक वर्ड मेप दे दिया कि future में जो हम इन points के तरू जो है वो अब deal करेंगे और कोशिश करेंगे कि वार को भी जो है वो डिफर कर सकें थो लीग आफ नेशन तो यह थे यह था आज का हमारा टापिक 14 points आफ वोडरो विल्सन और इंशाला नेक्स्ट वीडियो में जो है हम कुछ और डिसकस करेंगे फिलाल आज के लिए इतना काफी है